Hello guys, जैसा कि देख पा रहे हो ये हमने नर्सरी से लाए हैं काफ़ी छोटे छोटे पौधे और काफ़ी मेरे ख्याल से काफ़ी देखो देखने में कैसे दिख रही है, बहुत सुंदर। और इसमें काफ़ी सारे अलग अलग हैं, जैसे ये विद्यापत्ति जिसको बोलते हैं, ये Badam है अपने पास, और काफ़ी सारे ये एक बेला नार जैसे फूल है। और मैं बताऊं ये Ashok Ashok पेड़ जो है मंदिर के शेप में जैसे ये होता है, दिखने में काफ़ी अच्छा होता है। ये रोड के राइट साइड पे इसको ज़्यादातर लगाया जाता है, जैसा कि गार्डन्स वगैरह में आपने देखे होंगे। सो ये कार्टून में है और अभी बारिश काफ़ी ज़्यादा हुई है और बारिश होने की वजह से ये पूरी तरीके से ख़राब हो गई है। सो कुछ पत्तियां, मैं कुछ पेड़ आपको मैं निकाल के दिखाता हूँ, जैसे कि ये हमने नर्सरी से जो है लेके लाया हुआ है। सो इस तरीके से ये है हमारा Ashok का पेड़, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। ये एक पन्नी में बंधी होती है इसकी मिट्टी, और ये पत्ते वगैरह लगे हुए हैं, मैं थोड़ा सा निकालता हूँ। सो ये मिट्टी है, काली मिट्टी, और इस तरीके का ये पेड़ है। अभी छोटा है तो ऐसे समझ में नहीं आता, जैसे धीरे धीरे बढ़ते जाएगा तो ये। और बाकी इसमें पूरे Ashok के ही पेड़ है और कोई दूसरा नहीं है। और इस बॉक्स में, बॉक्स तो पूरी तरीके से ख़राब ही हो गया क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, लगभग लगभग काफ़ी टाइम तक बारिश हुई है यहाँ पे। और इसे हमको लगाना है अभी के टाइम पे। जैसे मैं ये दिखाता हूँ अभी आपको, ये है हमारा Badam का पौधा। सो ये है मिट्टी और ये ऊपर आप देख रहे हो Badam का ये पौधा है। सो वैसे काफ़ी सारे अलग अलग पौधे हैं अलग अलग टाइप में। एक और है Badam का, और ये विद्यापति जिसके बारे में मैं बोल रहा था, तो ये इस तरीके की आती है। जैसे कि आपको कुछ अच्छे साफ जगह पे लिखा के दिखाता हूँ। तो ये है हमारी विद्यापति, जैसा देख रहे हो। सो इसको लगाने का जो तरीका है, क्या है, कैसे है, तो वो हम सारा चीज़ अभी करेंगे, तो वो आप बारीकी से आप देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। ये सोदार पौधे होते हैं छोटे छोटे, इसको आप छोटी गार्डन्स में या फिर छोटे गमलों पे, बालकनी वगैरह पे लगा सकते हो। और काफ़ी सारे पौधे लगे हुए हैं। सो ये सारी चीज़ें अभी हमको जो है लगानी है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। इसके लिए हमने काफ़ी सारे अभी गड्ढे वगैरह कर लिए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। सो अभी काम चल ही रहा है। तो ये हमारा रोड है दरअसल, यहाँ पे अभी गाड़ी खड़ी हुई है। सो ये गहरा आपको दिख रहा होगा गड्ढा, जैसा कि अभी बारिश हुई है तो ये इसमें पानी आ गया है। वैसे काफ़ी सारे अलग अलग गड्ढे हैं, इसमें हमको डालना है Ashok का पेड़। ये इधर के गड्ढे हैं, तो यहाँ पे हमें जो है Ashok का पेड़ लगाना है और बाकी जो अलग अलग पौधे उसको भी हमें लगाना है। सो, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमने सारे जो Ashok के पौधे हैं वो यहाँ पास ले आए हैं और इसे जो है अभी हमें हमको लगाना है। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अभी ये छोटे छोटे हैं, लगभग लगभग एक फीट की हाइट पे है ये और काफ़ी अच्छे घनेदार जो है ये पौधे हैं। डिज़ाइनिंग जो ज़्यादातर आपको गार्डन्स वगैरह में देखने को मिलेगी। सो ये Ashok का पेड़ है और अभी इसमें जो है पन्नी जो है लगी हुई है, पन्नी के साथ में ये मिट्टी लगी हुई है और इसे लगाना किस तरीके से है वो हम देखते हैं। तो एक पौधा भी ले लेते हैं हम। तो अभी जैसे आप देख पा रहे होंगे तो ये गड्ढे हैं। तो वैसे बहुत सारे गड्ढे हैं उधर आपको दिखेंगे। तो ऐसे लाइन से हमने बहुत सारे गड्ढे कर लिए हैं, आठ से दस गड्ढे। और इसमें आप देखिए तो मिट्टी हमने पहले से निकाल के रख ली है और इसमें जो है खाद डाले हुए हैं। तो खाद है ये गोबर का। सो ये गोबर का खाद आपको यूज़ करना है। उसके बाद लगभग लगभग ये आपको एक फीट के अंदर गड्ढे रखने होंगे। ऐसा नहीं कि जितना जड़ है तो उतने में आप डाल दें, क्योंकि नीचे जड़ को फैलने फैलना होता है। तो इनकी वजह से थोड़ा सा बड़ा गड्ढा आप करिए तो ज़्यादा अच्छा है। थोड़ा सा हाइट होना चाहिए, गड्ढा होना चाहिए एक फीट के आसपास। फिर इसको आप अच्छे से मिट्टी में डाल के आप इसे लगा दीजिए। तो ये हम प्रोसेस करते हैं। सो पन्नी इसकी हटानी पड़ेगी, कहीं से भी हटा लगा। तो इस तरीके से पन्नी हटा देंगे। तो इस तरीके से आप जो है पन्नी इसको हटा लीजिए। और ये जड़ आप देख सकते हैं, देखा वो तरफ पकड़ना तरफ छोड़, ये नीचे आप जैसा कि देख पा रहे होंगे तो ये जड़ है और इसको डालना है ऐसे। ये नीचे खाद है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो ये खाद डालने की जगह को थोड़ा सा आप गड्ढा कर दीजिए, फिर खाद में मिट्टी को ढक दीजिए। उसके बाद आप जो है मिट्टी डाल दीजिए अपने पेड़ को सीधा पोजीशन पे रख के। तो ये देख पा रहे होंगे ये हमने जो है मिट्टी अच्छे तरीके से डाल ली है और इस तरीके से जो है बुआई की जाती है। और ये खाद डालना बिल्कुल ना भूलें, ये ज़रूरी है, तभी आपका ये जो पेड़ है मतलब छोटा पौधा है वो ग्रो करेगा, जल्दी से बढ़ेगा। फिर आप इसे कंटिन्यू पानी देते रहिए, फिर ये आ, अपने पोजीशन से धीरे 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 ये बढ़ते जाएगी। तो इस तरीके से ये कर सकते हो। बाकी भी हमें करना है, बहुत सारी अभी लगानी बाकी है। वो पहला आप देख रहे हो यहाँ हमने लगा दिया और काफ़ी सारे जगहों पे लगानी है। लगभग लगभग हमारे सारे पौधे लग चुके हैं, अभी एक खाली सिंगल बाकी है और ये लास्ट कॉर्नर पे है।
इस तरीके से मिट्टी आपको डाल लेनी है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और जो लगाए थे, जो जो बाकी था वो पूरा कंप्लीट हो गया। जैसे ये देख रहे हो आप, यहाँ एक लगी हुई है, आगे एक लगी हुई है और उसके बाद ये और लगी हुई है और आगे दो तीन और लगे हैं, एक और दो। वैसे इसी तरफ भी उसी तरीके से इस तरफ भी लगाए हैं, जैसे कि ये देख रहे हो। सो जैसे अपोजिट अपोजिट जैसे उस तरफ लगी हुई है उसी तरीके से इस तरफ भी लगी हुई है। जैसे ये लगी है और एक पेड़ है और वो और पेड़ है और इधर और बहुत सारे लगे हुए, एक दो तीन चार पाँच। सो इस तरीके से हमने दोनों तरफ, मतलब इधर और इधर आठ आठ पेड़ लगाए हैं, मतलब आठ आठ पौधे दोनों तरफ लगी हुई है। सो ये रास्ता है, इसलिए हमने आइड और साइड पे Ashok का पेड़ डाला हुआ है कि थोड़ा सा ये जब बढ़े तो अच्छा दिखे, क्योंकि गार्डन्स वगैरह पे ज़्यादातर Ashok का पेड़ ही लगाया जाता है। सो और बाकी सारे Badam वगैरह के काफ़ी सारे और पौधे बाकी हैं जो कि हम इस तरफ अभी लगाने वाले हैं। सो इस तरफ वो सारी चीज़ें लगेगी। सो आज का ये वीडियो बस यहीं तक।